नमस्कार दोस्तों स्वाकत आपका हमारे यूटूब चैनल शिवा लर्निंग में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.shivalearning.in पर भी रोग इन कर सकते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ आलीगड मुस्लिम यूणिवस्टी यानि की एम यू के बारे में उसकी फीस, MBBS और BDS दोनों की में फीस, कट ओफ, सीट सब बताने वाला हूँ किस कैटेगरी के लिए कितनी है तो वीडियो को एंड तक देखें और चलिए श बात करें, इंटर्नल कोटा की इसमें 69 सीट है, इंटर्नल कोटा पी एच फॉर सीट, NRI स्टूटेंस के लिए इसमें 5 सीट रिजर्व्ड है, उपन कोटा 68, और ओपन कोटा पी एच फॉर, तो वाइस टोटल इसमें 150 सीट हो जाती है, MBBS की, और अगर BDS की बात करें तो इं 17, इंटर्नल कोटा पी एच वन, NRI के लिए इसमें भी 5 सीट है, उपन कोटा के लिए 16, और ओपन कोटा पी एच के लिए 1, और ऐसे इसमें टोटल BDS की 40 सीट है, तो इसमें MBBS की 150 सीट है, और BDS की 40 सीट है, और इसकी कट ओफ की बात करें, जो 2019 में हो सकती है, लास्ट के 3 BDS के बेस्पर हम बताते हैं कि 2019 में क्या इसकी कट ओफ हो सकती है, तो MBBS में है, इंटर्नल कोटा की 540, और इंटर्नल कोटा पी एच की 230, NRI की 480, और जो ओपन कोटा की है, ओपन कोटा गाइस, इसमें कोई से भी स्टेट के जो स्टुडेंट से वो एडमिशन ले सकते हैं, तो इसकी 567, ओपन कोटा पी एच 260, और BDS की बात करें, तो इंटर्नल कोटा वालों के लिए 500, इंटर्नल कोटा पी एच 140, NRI स्टुडेंट के लिए 235, ऑपन कोटा वालों के लिए जो हर किसी के लिए ओपन है, किसी भी स्टेट के स्टुडेंट के लिए, वो 525, और प्रफर करते हैं और टॉप 20 कॉलिजिस में से एक है हमारे देश की और अगर इसके हम फीज की बात करें तो जो MBBS की फीज है वो 42,990 रुपए इसकी फीज है प्लस में 24,000 होस्टल की है एनुवली पर मन 2,000 इसकी पे करनी होती है और BDS की 37,490 प्लस इसकी भी 24,000 होस्टल की 12 मैंने की 24,000 होस्टल फीज है तो वाइज बी एचिव के बाद बंदे स्टूडेंट्स इससे ही प्रफर करते हैं और काफी अच्छी उनिवस्टी है आप इस पर देख सकते हैं इस वीडियो मैंने आपको इसकी कट ओफ फीज और सीड्स का बताया डिस्ट्रिबूशन और व